हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है how to increase maximum file upload size in WordPress. तो दोस्तों आज की वीडियो में ये देखने जा रहे हैं कि अगर आप जब वेबसाइट बना रहे हो और उस टाइम आप अपने अगर कोई इमेज या फिर कोई प्लगइन या फिर कोई या मान लो कि कोई थीम आपने अपलोड किया और उसकी मैक्सिमम फाइल अपलोड साइज की लिमिट एक्सीड हो गई, तो इसके बाद आपको उस पर्टिकुलर फाइल को किस तरीके से अपलोड करना है, कैसे हम उस लिमिट को इंक्रीज कर सकते हैं, तो यही चीज आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों इससे पहले कि वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी करें चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो आपने जिस रीज़न से इस वीडियो को ओपन किया है उसका रीज़न ये है कि आपने जब कोई थीम या फिर कोई प्लगइन जब अपलोड किया होगा तो आपका मैक्सिमम फाइल साइज अपलोड का जो लिमिट होगा वो एक्सीड हो गया होगा, ठीक है। इसी वजह से आपने इस वीडियो को ओपन किया होगा। तो हम यहाँ पर सेम केस को एक बार चेक करेंगे और जब हमारे वो एरर आएगी तो हम उस एरर को सॉल्व करेंगे, ठीक है। वो कैसे करते हैं उसके लिए सबसे पहले हमें जाना है यहाँ पर अपीयरेंस पे। मैं एक डेमो के लिए एक थीम यहाँ पे अपलोड करके देखूंगा। तो थीम्स में जाएंगे और ऐड न्यू, ठीक है, और उसके बाद अपलोड थीम पे क्लिक करूंगा। अब यहाँ पे मैं ऋषि थीम को अपलोड करके देखूंगा जिसकी साइज है टू पॉइंट फाइव थ्री, यानी कि two point five three M B का ये फाइल है। तो मैं एक बार इसको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करके देखूंगा तो देखते हैं कि हमारे पास वो एरर आती है कि नहीं आती। कभी-कभी वो एरर देता है और कभी-कभी नॉट कनेक्टेड ऐसा लिखा हुआ था। अभी आप देख सकते हो वो एरर दे रहा है। तो सेम ये वाली एरर जो है आपको आई होगी, ठीक है। तो अब हमें इस एरर को सॉल्व करना है। तो हम एक बार क्या करेंगे, आ, यहाँ पर जाएंगे सी पैनल में। अब आपको अपना सी पैनल ओपन करने के लिए आपका जो भी डोमेन नेम है वो एंटर करना है, उसके बाद स्लैश सी पैनल, उसके बाद आपको इसको एंटर कर देना है। तब आपको यूजर नेम और पासवर्ड मांगेगा, तब आपको वो यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करना है। जब आपने होस्टिंग और डोमेन परचेस किया होगा तब आपको एक मेल आता है, उस मेल में आपको सी पैनल का यूजर नेम और पासवर्ड मिल जाता है। तो उससे आपको सी पैनल को ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद सी पैनल कुछ इस तरीके से दिखेगा और इसमें आपको आ जाना है नीचे। नीचे आने के बाद multi P H P I N I editor, आपको इसको ओपन करना है। मैं एक बार इसको सी पैनल को रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो multi P H P I N I editor को आपको एक बार ओपन कर लेना है, ठीक है। अब यहां पर आपको दो लोकेशन मिलता है, एक तो आपका डोमेन और दूसरा होम डायरेक्टरी। हम इस दोनों लोकेशन में इस चीज को सॉल्व करेंगे। अब आप देख सकते हो सिर्फ दो एम बी है मेरे इसमें, ठीक है। तो ढाई एम बी की फाइल कैसे अपलोड होगी, तो मैं क्या करूंगा इसमें पचास एम बी कर दूंगा, या फिर फिलहाल अभी के लिए मैं चाहूँ तो दस एम बी भी कर सकता हूँ, ठीक है। दस एम बी कर दूंगा और अप्लाई पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। ये हो गया। अब वापस आना ऊपर, डोमेन सेलेक्ट कर लेना है। इसमें भी आप देख सकते हो दो एम बी है। अभी मैं टेन एम बी जो है रख दूंगा और अप्लाई कर दूंगा, ठीक है। अब ये दोनों तो मैंने कर दिए। हम एक बार सी पैनल को रिफ्रेश कर लेंगे और चेक कर लेंगे कि जो हमने अभी चेंजेस किए हैं वो अप्लाई हुए कि नहीं हुए। तो देख सकते हैं टेन एम बी अप्लाई हो चुका है और यहाँ पर भी डोमेन में भी जो टेन एम बी वो अप्लाई हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेंगे।
तो रिफ्रेश जैसे ही किया, आप देख सकते हो unpacking the package, installing the theme, theme install successfully, और यहाँ पर आप देख सकते हो एक्टिवेट। ठीक है, यानी कि थीम जो है हमारी इंस्टॉल हो चुकी है और अब एक्टिवेट पे क्लिक कर देंगे। तो जो एक्टिवेट जैसे क्लिक करते हैं और जो हमारी थीम है वो एक्टिवेट भी हो जाएगी। ठीक है, तो हम चेक करेंगे इसके बाद कि सब सही से हुआ है कि नहीं हुआ। तो आप देख सकते हो, ये देखिए ऋषि थीम एक्टिवेट हो चुकी है। अपने साइट को हम एक बार ओपन करके देख लेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारी थीम दिख रही है। ठीक है, अगर कभी ऐसा हो जाए कि आपने मान लो कि वो जो एरर है उसको बैक कर लिया तो आपको दोबारा से अपलोड करना है। जैसे आप दोबारा से अपलोड करोगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मैंने तो उस पेज को डायरेक्टली रिफ्रेश कर दिया और काम हो गया, क्योंकि सबसे ईजी स्टेप था तो वो मैंने वहां पे कर दिया। तो आप रिफ्रेश, अगर आपने उसी एरर पे छोड़ रखा है तब तो आप रिफ्रेश कर लो, और अगर आपने उस एरर को हटा दिया है तो आप फिर से आपको थीम्स में जाना है। थीम्स में जाने के बाद आपको ऐड न्यू करना है। ऐड न्यू पे जाके फिर वापस से आपको अपलोड करना है, और फिर से जब आप अपलोड करोगे उस थीम को, जैसे मैंने पहले किया था, ठीक है, तो उसके बाद आपका जो है वो अपलोड हो जाएगा और इंस्टॉल हो जाएगा और एक्टिवेट भी हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो मैंने तो ऑलरेडी यहाँ पर इंस्टॉल एक्टिवेट कर दिया, तो अब दोबारा से मेरा इंस्टॉल करने का मतलब निकलता नहीं क्योंकि ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। ठीक है, तो ये कुछ नया एरर देगा। तो इस तरीके से आप जो अपनी प्रॉब्लम है, ये मैक्सिमम फाइल अपलोड साइज की लिमिट को एक्सीड करने की जो प्रॉब्लम है, इसको आप सॉल्व कर सकते हो। ठीक है गाइस, अब हम सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको एक ऑफर देना चाहूंगा कि आपको अभी फिलहाल यहाँ पर 65 प्लस 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट देखने को मिलेगा डोमेन और होस्टिंग पर, जहां पर डोमेन बिल्कुल फ्री रहेगा और होस्टिंग पे आपको 65% का डिस्काउंट कंपनी दे रही है और 10% का डिस्काउंट हमारे लिंक के थ्रू मिलेगा। तो वो लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डायरेक्टली आप जाके चेकआउट कर सकते हो। आपको वहां पर फ्री एसएसएल मिलेगा, फ्री डोमेन मिलेगा, फ्री सीडीएन मिलेगा और इसके अलावा आपको एसईओ टूल्स मिलेंगे, ईमेल मार्केटिंग टूल मिलेगा और भी बहुत कुछ वेबसाइट बिल्डर वगैरह सब मिलेगा, जिसमें अंदर 300 से भी ज़्यादा स्टॉक इमेजेस मिलेंगे, 200 से भी ज़्यादा आपको प्रीमियम टेम्पलेट्स देखने को मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो एक डिस्काउंट लिंक है जहां पर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट देखने को मिलेगा, जो आपको कंपनी जो डिस्काउंट देती है 65% का, उसके ऊपर से 10% का डिस्काउंट और आपको मिल जाएगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हैं। और इसी ऋषि थीम को किस तरीके से प्रॉपरली आपको इसके कंपेनियन को इंस्टॉल करना है और इसके बाद डेमो इंपोर्ट कैसे करते हैं, ये सारी चीज पर एक नया वीडियो आने वाला है। तो अगर आप ये वीडियो 4-5 दिन बाद देख रहे हैं तो वो वीडियो आ चुका होगा और उसी उस वीडियो का भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था कंप्लीट टॉपिक, और इसमें अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। फिर भी अगर आपकी कोई भी एरर आ रही है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं उसका भी सोल्यूशन जरूर लेके आऊंगा अगले किसी वीडियो में, या फिर मैं आपको कमेंट में डायरेक्टली रिप्लाई कर दूंगा। और वीडियो पसंद आए तो गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ताकि जब भी मैं कोई भी ऐसे वीडियोस लेके आऊँ तो उसके नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।